गुड मॉर्निंग बच्चों। कैसे हो? सब अच्छे से हो ना? अभी तो सब बच्चों ने एंजॉय करना भी शुरू कर दिया होगा। और अभी मैंने आपको एक क्लास टेस्ट दिया था ना, अकल बड़ी या भैंस का, वो सब बच्चों ने किया। सबको रफ कॉपी में करना है और चेक भी करवाना है। जो मैंने असाइनमेंट भेजा था उसको देखकर मम्मी से कहना चेक करके आपको मार्क्स देंगे, ठीक है? आज हम एक नया पाठ पढ़ेंगे, पाठ अट्ठारह, रानी की योजना, पेज नंबर 120, 120। इस पाठ में हम पढ़ेंगे कि एक बच्चा बहुत शैतान होता है तो वो बहुत तंग करता है सबको। तो शैतानी करना अच्छी बात है, लेकिन इतनी शैतानी नहीं करो जिससे सामने वाले को नुकसान हो। तो और हमें कभी जब कोई शैतानी करता है या कुछ करता है तो हमको अन्याय के खिलाफ, मतलब जो गलत कार्य करता है उसके खिलाफ आवाज भी उठानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक जना गलत काम करता रहे और बाकी लोग सहते रहें। तो हमको अन्याय के खिलाफ आवाज भी उठानी चाहिए और हर कार्य हमको साहस और चतुराई से करनी चाहिए और एक दूसरे का आपसी सहयोग भी करना चाहिए। हम ये सब इस पाठ के माध्यम से पढ़ेंगे, ठीक है? हम शुरू करते हैं। रानी और रवि एक ही विद्यालय में पढ़ते थे, पर दोनों की कक्षाएँ अलग-अलग थीं। रवि की कक्षा में एक शैतान बच्चा गोलू भी पढ़ता था। वह सभी बच्चों को तंग करता, पर कोई कुछ नहीं कह पाता था। अब आपने ये देखा ना कि एक विद्यालय में दो बच्चे थे, रानी और रवि। दोनों की कक्षाएँ अलग थीं। तो जो रवि था उसकी कक्षा में एक बच्चा गोलू था जो बहुत ही शैतान था और सबको बहुत तंग करता था। एक दिन आधी छुट्टी के समय रवि अपने खाने का डब्बा लिए कक्षा की ओर जा रहा था, तभी गोलू ने उसे रोक लिया। गोलू ने किसको रोक लिया? रवि को, इंटरवेल के समय में। गोलू, आज खाने में क्या लाए हो? रवि, क्यों बताऊँ? गोलू, अपना डब्बा मुझे दे दो। रवि, नहीं दूँगा। तो गोलू उससे जिद करने लगा, उसका जो खाने का टिफिन बॉक्स था वो उससे मांगने लगा, लेकिन रवि ने मना कर दिया। अब आप नेक्स्ट पेज देखिए 121।
गोलू ने रवि का डब्बा छीना तथा उसमें रखी मिठाई और नमकीन खा गया। रवि कुछ नहीं कर पाया और रवि ने क्या करा? छीन कर उसका टिफिन, गोलू ने रवि का टिफिन छीन लिया और उसकी मिठाई और नमकीन खा लिया। गोलू, ये लो अपना डब्बा और भागो यहाँ से। अब तो गोलू रोज रवि के खाने का डब्बा छीनता और खाली कर उसे वापस दे देता। वह कभी ब्रेड जैम तो कभी मिठाई तो कभी पराठा छीन कर खाने लग गया। अब गोलू ने जब एक बार रवि का डब्बा छीना तो बार बार उसको डब्बा छीनने की यानी टिफिन छीनने की उसको आदत से बन गई। बेचारा रवि डर के मारे, डर के कारण किसी को कुछ भी नहीं कहता था। एक दिन रानी ने रवि को रोता देख पूछा, रवि तुम क्यों रो रहे हो? रवि ने कहा, कुछ नहीं रानी, कुछ नहीं हुआ। रानी, कोई बात तो है, मुझे बताओ। रवि ने साहस कर सारी बात रानी को बताई। रानी ने रानी ने क्या बोला फिर? तुम चिंता मत करो। अगले दिन गोलू ने रवि से उसके खाने का डब्बा मांगा। तो जब रानी ने पूछा रवि को तो रवि ने पहले तो कुछ नहीं बोला, लेकिन फिर उसने हिम्मत करके रानी को सारी बात बता दी। तो रानी ने कहा, चिंता मत करो। फिर जब अगले दिन गोलू ने रवि से उसका डब्बा मांगा, रवि डरते हुए बोला, नहीं नहीं, गोलू जल्दी लाओ, कहाँ है डब्बा? टर्न your page. रानी ने कहा, यहाँ है रवि का डब्बा। गोलू, लाओ, मुझे दे दो, मुझे खाना खाना है। रानी, नहीं दूँगी। रानी ने खाने का डब्बा एक थैले में रखा हुआ था। अब रानी ने क्या करा, पहले जब छीनने लगा वो तो रानी ने कहा, यहाँ पर है रवि का डब्बा एक थैले के अंदर। गोलू ने रानी से थैला छीन लिया और जैसे ही डब्बा निकालने के लिए थैला खोला, उसके अंदर बैठे बिच्छू ने डरकर गोलू ने हाथ थैला फेंक दिया और भाग गया। अब क्या हुआ, उसने थैले में क्या कर रखा था रानी ने? रानी ने थैले में एक बिच्छू रख दिया था। जैसे ही गोलू ने थैले के अंदर हाथ डाला तो अंदर बैठे बिच्छू से डरकर गोलू ने क्या करा, थैले को फेंक दिया और भाग गया। तब रवि ने रानी से पूछा, तुम इतना खतरनाक बिच्छू कहाँ से लाई? रानी ठाका मारकर हँसते हुए बोली, बुद्धू कहीं के, वह बिच्छू तो प्लास्टिक का था। रवि रानी की योजना से, यानी उसकी तरकीब से, योजना मतलब तरकीब से, बहुत खुश हुआ। दूसरे दिन गोलू ने रवि से माफी मांगी और आगे कभी ऐसा नहीं करने का वादा किया।
इस कहानी से हमको क्या शिक्षा मिली? किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती है। शैतानी करो, बुरी बात नहीं है, लेकिन इतनी भी मत करो कि सामने वाला परेशान हो जाए। और देखा आपने, रानी ने उसकी मदद करी तो हमको जब कोई गलत काम करता है तो उसके खिलाफ हमको दूसरे की मदद करनी चाहिए। आप सबको समझ में आया ना बेटा पाठ? मैं आपको इसके प्रश्न, ये शब्दार्थ समझा देती हूँ। योजना, तरकीब, साहस, हिम्मत, विद्यालय, स्कूल, ठहाका, ज़ोर से हंसना। आप इसको पाठ को पढ़ना, आपको मज़ा आएगा। मैं आपको इसके प्रश्नोत्तर वगैरह नेक्स्ट वीडियो में भेजूँगी। Thank you, God bless you.